अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने गुरुवार को जिन आदेशों को मंजूरी दी, उसमें मैक्सिको बॉर्डर पर दीवार का निर्माण भी शामिल है। लेकिन इस दीवार के निर्माण में भारतीय रुपयों में एक लाख करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। इसका अंदाजा अमेरिकी कांग्रेस के सीनेट के एक नेता मिच मैक्कॉ़नेल ने लगाया है। मिच ने कहा, अमेरिका के सदर्न बॉर्डर पर बनने वाली दीवार के प्लान पर कांग्रेस अब आगे बढ़ रही है। उन्होंने अनुमान लगाया कि 12 मिलियन से 15 मिलियन डॉलर तक की रकम इस दीवार के निर्माण में खर्च होगी। आपको बता दें कि राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के दीवार बनाने वाले फैसले की वजह से पिछले दो दिनों में अमेरिका और मैक्सिको के बीच काफी कुछ हुआ है। ट्रंप और मैक्सिको के राष्ट्रपति की मुलाकात होनी थी, लेकिन अब मैक्सिको के राष्ट्रपति ने ट्रंप से मिलने से साफ इनकार कर दिया। मैकोनल ने कहा कि उनके पास मैक्सिको से रिश्तों पर ट्रंप प्रशासन को देने के लिए कोई सलाह नहीं है। उन्होंने जानकारी दी कि कांग्रेस एक सप्लीमेंट बिल पर काम कर रही है ताकि बॉर्डर वॉल के काम को मदद दी जा सके। दीवार के लिए नया टैक्स मैक्सिको के राष्ट्रपति Anriike Pena Nieto ने बुधवार को एक बयान जारी किया। उन्होंने साफ-साफ कह दिया कि मैक्सिको इस बॉर्डर वॉल के लिए पैसे नहीं देगा। इसके बाद राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने गुरुवार को ट्वीट किया और कहा कि अगर मैक्सिको इस दीवार के लिए रकम नहीं देना चाहता तो फिर बेहतर होगा कि आने वाली मुलाकात को कैंसिल कर दिया जाए। राष्ट्रपति ट्रंप चाहते हैं कि मैक्सिको से आयात होने वाले सामानों पर 20 प्रतिशत का टैक्स लगाया जाए। व्हाइट हाउस के प्रवक्ता सीप स्पाइसर ने बताया कि राष्ट्रपति ट्रंप चाहते हैं कि अमेरिका और मैक्सिको के बीच इस दीवार के लिए एक नया टैक्स का प्रावधान हो। हालांकि उन्होंने यह नहीं बताया कि नया टैक्स सिस्टम कैसे काम करेगा। Mexico border पर दीवार बनवाना राष्ट्रपति ट्रंप के चुनावी अभियान का सबसे अहम वादा था। Bureau report, Devbhoomi news.